गुड मॉर्निंग गाइस, नमस्कार दोस्तों, मैं आपका maths mentor Akash SSC Adda 247 पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोग एकदम स्वस्थ होंगे और बढ़िया होंगे एंड आपकी प्रिपरेशन भी बढ़िया तरीके से चल रही होगी। तो फटाफट से बताइए कैसे हैं आप लोग एंड आपकी प्रिपरेशन कैसी चल रही है दोस्तों, फास्ट तरीके से फटाफट से। बहुत बढ़िया भाई, गुड मॉर्निंग। एक काम करो यार, फटाफट से सेशन के लिंक को कॉपी कर दो और शेयर कर दो मैक्सिमम लोगों तक, जिससे कि ये सेशन सभी लोगों तक पहुंच जाए और सभी लोगों का फायदा हो जाए। आज के सेशन में हम लोग percentage का पार्ट थ्री डिस्कस करेंगे। आज के सेशन में हम लोग percentage का पार्ट थ्री डिस्कस करेंगे, ठीक है। बहुत ही प्यारा मोटिवेशनल कोट है दोस्तों, ठीक है। इसको फिर से देख लेते हैं क्या है। लिखा हुआ है कि अगर आप स्वयं हार नहीं मानते तो यकीन मानिए आपको इस दुनिया में कोई भी नहीं हरा सकता। बढ़िया बेहतरीन कोटेशन है, कल भी यही अपने पास कोटेशन रही थी, ठीक है। चलें स्टार्ट करें। चलिए बहुत बढ़िया बात है भाई, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Good morning to everyone, good morning to everyone. एक काम करो, फटाफट से सेशन के लिंक को कॉपी करके शेयर जरूर कर दो सारे लोगों तक। और कॉपी पेन अगर अभी तक नहीं लिया है ना तो कॉपी पेन ले लो मेरे भाई फटाफट जल्दी से, क्योंकि क्वेश्चन आपके सामने बेहिसाब बढ़िया क्वेश्चन आने वाले हैं, बेहतरीन क्वेश्चंस आप लोगों के सामने आने वाले हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने अड्डा टू फोर सेवन का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो फटाफट से ऐप डाउनलोड कर लो, प्ले स्टोर पे जाओ एंड लिखो अड्डा टू फोर सेवन ऐप आएगा, उसको डाउनलोड कर लो, सारी चीजें वहीं से आप लोगों को मिलेंगी दोस्तों। तो होप सो यहां तक चीजें क्लियर हैं, बढ़े आगे की तरफ देखें। चलो देखते हैं कि क्या खेल रहने वाला है। कॉपी पेन जरूर ले लेना भाई। सादर प्रणाम भाई, आपको भी सादर प्रणाम हमारी तरफ से। खुश रहो मेरे भाई, एंजॉय करो, मौज लो, बेहिसाब तरीके से बढ़िया पढ़ो और नौकरी ले लो और लाइफ बढ़िया तरीके से काटो। हम बढ़िया हैं, आप लोग बताओ जरा कमेंट सेक्शन में आप लोग कैसे हैं, फटाफट जल्दी से। कॉपी पेन ले लिया सारे लोगों ने भाई? क्यों बोल रहा हूं कॉपी पेन के लिए, समझ में आ रही है बात? क्वेश्चन है बेहिसाब बढ़िया आज के सेशन में, और वो क्वेश्चन जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बढ़िया क्वेश्चन रहेंगे आप लोगों के लिए। देखो दोस्तों, मैं फिर से बता रहा हूं, मेरे पढ़ाने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा अलग है। आप मेरी कोई भी क्लास देखोगे, पुरानी यूट्यूब पे और भी क्लासेस हैं, उनको जब आप देखोगे तो उनके क्वेश्चंस का लेवल पाओगे कि वो क्वेश्चंस का जो लेवल है वो एग्जाम में अगर आपसे 19 पूछा जा रहा है तो मेरा लेवल 19, 20 से 22 तक भी पहुंच जाता है, जिससे कि एग्जाम में जाके आपको किसी भी तरीके की प्रॉब्लम ना हो। तो मैं जो क्वेश्चन सेलेक्ट करता हूं आप लोगों को पढ़ाने के लिए, उसमें कुछ ना कुछ एक रम्स रहता है। रम्स का मतलब है लॉजिक्स रहते हैं, और वो लॉजिक्स आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर करते हैं दोस्तों। तो चलिए चलते हैं आगे की तरफ, देखते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन, पहले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो फटाफट से बताइए दोस्तों, पहले क्वेश्चन का आंसर देखते हैं कौन कौन कर सकता है।
फ्री के नंबर है और कोशिश करिएगा इस क्वेश्चन को ट्राई करने की। चलो यहां पर क्या लिखा गया, if 60% of A equals to three by four of B then A is to B is. कह रहा है कि अगर ए का 60% बी के तीन बटे चार के बराबर है तो ए और बी में रेशियो कितना होगा। चलो फटाफट बताओ भाई दोस्तों जल्दी से, देखते हैं कि कौन कौन बता सकता है। <clears throat> बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, शानदार। दिल्ली पुलिस के लिए भी आप लोग अगर इस क्लास में रेगुलर रहते हैं ना तो ये हर एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भाई percentage है, चैप्टर नहीं है, कॉन्सेप्ट है। हर एग्जाम में पूछा जाएगा, हर चैप्टर में पूछा जाएगा, तो भाई फायदा तो होगा ही होगा। एक जगह percentage दे रखा है, एक जगह फ्रैक्शन दे रखा है, तो मैं इसे भी फ्रैक्शन में बना, बना लूं या तो इसे percentage में बना लूं, दोनों में से कुछ भी कर सकता हूं। या तो मैं लिख सकता हूं इसे 60% का मतलब कितना होता है दोस्तों, 60 अपॉन हंड्रेड, या तो मैं इसे ये लिख सकता हूं 60 upon hundred of A equals to three by four of B, ये लिखा जा सकता है। 20 से 3 टाइम्स एंड 20 से 5 टाइम्स, 3 से 3 क्लियर। और ए और बी में क्या रेशियो आ जाएगा दोस्तों, 5 उधर पहुंच जाएगा अपने पास ऊपर, और ये 4 एज it is upon में है ही। तो ए और बी में कितना अनुपात आ गया, five is to four, that means B is your correct answer. एक तो तरीका ये मिला, सारे लोग बताओ, बोलो हाँ या ना, सारे लोग बोलो, सबने ऐसे किया तो फाइव इज टू फोर का रेशियो आ गया कि नहीं आ गया, जल्दी से बोल दो भाई फटाफट। Five is to four is your correct answer. सुबह छह बजे ब्लैक मैजिक भी चलता है भाई, उसको भी देख लेना। आज रेशनलाइजेशन पढ़ाया है बेहतरीन तरीके से, आग लगी है रेशनलाइजेशन में, एक बार वो क्लास देख लेना सुबह छह बजे वाली रेशनलाइजेशन By Akash सर, ठीक है, उसको एक बार देखोगे ना तो पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे एक ही क्लास में। चलो इधर देख लेते हैं अब आगे। या तो मैंने इसे percentage को फ्रैक्शन में बना लिया, या मैं इस फ्रैक्शन को percentage में कन्वर्ट कर लूं, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ये कितना आ जाएगा, 60% ऑफ ए, बहुत ध्यान से देखना, और ये कितना हो जाएगा थ्री बाई फोर, और percentage में कन्वर्ट करूंगा तो 100 से मल्टीप्लाई करूंगा ऑफ बी, 4 से 25 बार 25 या 75, ये हो जाएगा 60 A equals to 75 B, और ए और बी में क्या अनुपात आ जाएगा दोस्तों, 75 ओवर 60, बात वही है पांच अनुपात चार, B is your correct answer. तो चाहे फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लो चाहे percentage में, अब इजी क्या लगा आपको, इजी है percentage को फ्रैक्शन में चेंज करना, इजी है percentage को फ्रैक्शन में चेंज करना। आशा करता हूं यहां तक सभी का करेक्ट आया होगा, सभी का क्लियर है। गुड मॉर्निंग भाई, सारे लोगों को गुड मॉर्निंग, ठीक है, तो लेट नहीं होना है बिल्कुल भी। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन कौन कौन कर सकता है। बहुत ध्यान से चीजों को देखना है, यहां पर क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है if 10% of x is 3 times fifteen percent of Y, then find X is to Y. चलिए फटाफट से करिए दोस्तों, बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, शानदार। सभी लोगों को भाई गुड मॉर्निंग। कॉपी पेन ले लो और अच्छा सारे लोग पहले फटाफट से लाइक कर दो, ठीक है, जल्दी से। ये लाइक का सिलसिला स्टार्टिंग में निपटा दो, देखते ही लाइक कर दिया करो फटाफट से कि यार आकाश सर की क्लास है तो कुछ सोचना नहीं है, फटाफट लाइक ठोक दिया करो और शेयर भी कर दिया करो अपने दोस्तों तक, जिन जिन लोगों तक भी आप इसको पहुंचाना चाहते हैं, ठीक है, या जिस जिस भी ग्रुप में अगर आप हैं। चलो भाई फटाफट से बताओ जरा, देखते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर कौन कौन बता सकता है। इस क्वेश्चन का आंसर कौन कौन बता सकता है, यही चीज देखनी है। चलो भाई चलो आगे बढ़ते हैं, जरा देखते हैं। <clears throat> चलिए फटाफट फटाफट फास्ट। आया किसी का? आया किसी का? चलो देखते हैं। जैसे जैसे कह रहा है वैसे वैसे करना है, अपना दिमाग कुछ नहीं लगाना, फ्री के नंबर आएंगे। टेन परसेंट ऑफ एक्स, तो टेन परसेंट ऑफ एक्स, तो मैं ये कह सकता हूं ये वैल्यू कितनी आ गई, एक्स बाई टेन, एक जीरो से एक zero clear, is three times fifteen percent of Y. किसके बराबर है दोस्तों? Three times of fifteen percent of Y, fifteen percent of Y. यहां पर मैं इसको ऐसे ही लिखा रहने देता हूं दोस्तों, इसको मैंने टेन एक्स अपॉन हंड्रेड ही लिखा रहने दिया। क्यों? क्योंकि हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा, हंड्रेड से hundred cancel, X upon Y, X यहां पर आ जाएगा, वाई यहां आ जाएगा अपॉन में, ये कितना हो जाएगा पैंतालीस बटे दस, पांच से इसको काट लो तीन बार और पांच से ये दो बार, तीन तिया नौ और दो, नाइन इस टू टू दिखाई दे रहा है कहीं पर आप लोगों को, नाइन इस टू टू कहीं पर दिखाई दे रहा है। तो ऐसे इजी क्वेश्चंस भी एग्जाम में बनते हैं, मगर आप इन्हें तभी कर पाओगे जब ये लैंग्वेज आपकी समझ में आ रही होगी। अगर ये लैंग्वेज आपकी समझ में नहीं आ रही है, इसका मतलब यह है कि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं हैं। तो कितने लोगों का ये वाला पॉइंट क्लियर हुआ भाई? कितने ऐसे लोग हैं जिनका ये वाला पॉइंट क्लियर हुआ? अरे भाई इसमें हिंदी इंग्लिश की कोई जरूरत नहीं थी, इस वजह से नहीं करा, ठीक है। अभी आगे के जितने भी क्वेश्चन हैं मेरे भाई, वो सारे के सारे हिंदी में भी हैं, इंग्लिश के साथ साथ, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहना चाहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या कहना चाहता है, ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कहना चाहता है। चलिए नेक्स्ट, एक मिनट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। दो संख्याएं ए बी ऐसी हैं कि ए के पांच परसेंट और बी के चार परसेंट का योग ए के छह परसेंट और बी के आठ परसेंट के योग का दो बटे तीन है। ए और बी में अनुपात ज्ञात करना है। चलो भाई बेहतरीन क्वेश्चन, क्लियर है कॉन्सेप्ट? क्लियर है कॉन्सेप्ट? डन। तो देखो भाई चिंता करने की जरूरत नहीं है, कल मैं आप लोगों को सारी की सारी पीडीएफ दूंगा और कौन से चैनल पे दूंगा टेलीग्राम के, वो भी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। वो भी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। वो भी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों को बता दूंगा कि अड्डा के किस ऑफिशियल चैनल पर मेरी सारी की सारी पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएंगी दोस्तों। क्लियर है? चलो यहां पर देख लेते हैं। डन। अब ध्यान से देखना, जो क्वेश्चन में कहना चाह रहा है ना वही खेल समझो बस, इसके अलावा कुछ नहीं समझना। कह रहा है दो संख्याएं ए बी ऐसी हैं कि ए के पांच परसेंट और बी के चार परसेंट का योग, बहुत ध्यान से दोस्तों, ए के पांच परसेंट that means five A और बी के चार परसेंट का योग, बी के चार परसेंट का योग that means four B, किसके बराबर है दोस्तों? किसके बराबर है? यहां से कह रहा है कि ए के छह परसेंट, ए के छह परसेंट और बी के आठ परसेंट, बी के आठ परसेंट, percentage सब जगह कॉमन ले लिया, यहां भी यहां भी काट देंगे बाद में। इसका, इसके योग का दो बटे तीन है, इसका दो बटे तीन दे रखा है अपने पास। बोलो क्लियर है कि नहीं क्लियर है यहां तक चीजें? इसका दो बटे तीन दे रखा है, मल्टीप्लाई करोगे यहां पर ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, पांच तिया पंद्रह, fifteen A plus twelve B equals to, यहां पर करोगे twelve A plus sixteen B. अब ए से ए को माइनस कर लो, ये वैल्यू आ जाएगी थ्री ए, बी से बी को माइनस कर लो, ये वैल्यू आ जाएगी फोर बी, और ए और बी में क्या अनुपात मिला दोस्तों, फोर इज टू थ्री का रेशियो मिल गया। ये आपके पास आपका आंसर आने वाला है, that means four is to three. दिखाई दे रहा है डी ऑप्शन आप लोगों को, बोलो हाँ के ना? अरे दिखाई दे रहा है मेरे लाल, तो आंसर बताइए फटाफट से कि yes sir, four is to three will be your correct answer. Guys clear है? क्लियर है? चलिए बहुत शानदार, बेहतरीन तरीके से लाइक ठोकते चलिए फटाफट से अगर चीजें क्लियर है। इसी के साथ चलें अगले क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करें। ध्यान रखना दोस्तों, आज आप लोगों के लिए एक स्पेशल गिफ्ट भी है। जो लोग एसएससी के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, इस साल टारगेट बनाया हुआ है नौकरी लेने का, उन लोगों के लिए एक अलग चीज आज मैं आप लोगों को बताऊंगा। क्लास के लास्ट में बताएंगे, क्लास में किसी भी तरीके का डिस्टर्बेंस नहीं करेंगे, ठीक है। चलो यहां पर देखते हैं।
अभी परीक्षा वाली बात रह गई थी कल, जो हम लोगों ने कहा था ना कि एग्जामिनेशन पे बेस्ड क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताऊंगा, तो आज इसी क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। अब इस कॉन्सेप्ट को ध्यान से देखना, एक एक स्टूडेंट का क्वेश्चन का आंसर देखते आएगा विदाउट कॉपी पेन, मतलब कि पेन को छूने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये ध्यान रखना। कोई कॉपी पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी ऐसे सारे क्वेश्चंस में। बट पहले एक बार सीख लो, एक बार देख लो, फिर माइंड का खेल खेलेंगे अगले क्वेश्चंस में, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए भी एक दो क्वेश्चन और लेके आया हूं, मजा आएगा यहां पर। चलो देखते हैं भाई, <clears throat> ठीक है, चलो यहां पर देख लेते हैं। क्लियर? कैप्टन एसी बंद कर दो भाई, ठीक है यार, ठंड सी लगने लगी है। <clears throat> चलो खैर देख लेते हैं यहां पर। एक परीक्षा में यदि कोई व्यक्ति 20% अंक प्राप्त करता है तो वह 30 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, फेल हो जाता है। 30 कितने? 30 नंबर से। तो हमारे पास कोई एक कैंडिडेट ए है, बहुत ध्यान से चीजों को समझना, और इसको कितने परसेंट नंबर मिले दोस्तों? 20% मार्क्स मिले इसको, 20% मार्क्स मिले और ये 30 नंबर से फेल हो गया। 30 नंबर से क्या हो गया? फेल हो गया। तो अगर इसे 30 नंबर और दे दिए जाए तो ये पास हो जाएगा। तो मैंने इसे ग्रेस दे दिया 30 नंबर का और ये पास हो गया। आगे कह रहा है एक अन्य व्यक्ति जो 30% अंक प्राप्त करता है और उत्तीर्ण अंकों से 30 अंक अधिक प्राप्त करता है। इसका मतलब यह है कि दूसरा कैंडिडेट बी है और इसको 30% मार्क्स मिले हैं दोस्तों, और ये कितने नंबर से फेल पास हो गया? 30 नंबर ज्यादा लेकर आया है। तो मैंने क्या किया, इस वाले आदमी के 30 नंबर घटा दिए और इसको उसी बाउंड्री लाइन पे ले आया जहां पे सिर्फ पास हुआ जाता है। तो ये भी सिर्फ पास हुआ है, जस्ट कोई नंबर ज्यादा नहीं है, 30 नंबर का ग्रेस देके बस इसको पास कर दिया गया और इसके 30 नंबर घटा दिए गए और इसको भी बस पास बना लिया। तो मैं ये कह सकता हूं ये भी जस्ट पास है, ये भी जस्ट पास है। अब इन दोनों को बराबर किया जा सकता है कि नहीं बराबर किया जा सकता है? बोलो क्लियर? सारे लोग बताओ फटाफट से, यहां तक चीजें क्लियर भाई? चलो फटाफट से बोल दो भाई, क्लियर है? Six six hundred and one fifty answer भी आ गया, वाह जियो मेरे लाल। अब यहां पर देख लो, अब percentage से percentage का डिफरेंस कर लो, 20 और 30 का डिफरेंस 10%, 20 और 30 का डिफरेंस 10%, और ये उधर जाएगा तो दोस्तों ये इधर आएगा तो कितना हो जाएगा, 60 आ जाएगा। अब मेरी एक बात बताओ, जब 10% की वैल्यू 60 है तो दोस्तों 100% की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 600 होगी कि नहीं होगी? तो मैं ये कह सकता हूं कि उस परीक्षा के मैक्सिमम मार्क्स 600 हैं। उस परीक्षा के मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, 600 हैं। और हमसे पूछा गया है पासिंग मार्क्स, हमसे पूछा गया है पासिंग मार्क्स भी बताओ, पासिंग मार्क्स कितने हैं, 20% प्लस 30, तो 600 का 20% कितना हो जाएगा, 120, और इसमें 30 जोड़ दोगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, 150। तो मैं ये कह सकता हूं कि टोटल मार्क्स 600 है और दोस्तों पासिंग मार्क्स 150 है। Option number A is your correct answer. कितने लोगों का आंसर आ रहा था ए? अब मैं बताऊंगा इस क्वेश्चन का बेहतरीन तरीका विदाउट कॉपी पेन। पहले मुझे इतनी बात बता दो फटाफट, सभी का ए आ रहा था? सारे लोगों का ए आंसर आ रहा है यहां पर, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। अगले क्वेश्चन, मतलब इसी क्वेश्चन को दूसरे तरीके से देखना है बस अभी हमें। अब ध्यान से समझना, जो कॉन्सेप्ट मैं बताना चाह रहा हूं इस क्वेश्चन पे, जो कॉन्सेप्ट मैं बताना चाह रहा हूं उस बात को ध्यान से समझ लेना। देखो दोस्तों, या तो कोई स्टूडेंट पास होगा, बहुत ध्यान से समझ लेना, या तो कोई स्टूडेंट फेल होगा, या तो कोई स्टूडेंट पास होगा या तो कोई स्टूडेंट फेल होगा। इसके अलावा तो कोई तीसरी कंडीशन बनेगी नहीं, या तो पास या तो फेल। अब ध्यान से समझना, percentage का डिफरेंस लेना है, percentage का डिफरेंस लेना है। समझ में आ रही है बात? percentage का डिफरेंस लेना है। कैसा भी क्वेश्चन आ जाए तो पहला स्टेप तो यह है कि जो भी percentage है हमारे पास, कि भाई पहले के 20% नंबर आए और दूसरे के 30% आए, तो पहला नियम तो यह कहता है percentage का डिफरेंस लेना है, पहला केस। दूसरा केस, अब दूसरे केस में कंडीशन बनेगी, अगर दोनों स्टूडेंट पास हैं, पहला भी पास है दूसरा भी पास है, पहला भी पास है दूसरा भी पास है, तो दोस्तों हमेशा याद रखना मार्क्स का डिफरेंस लेना है, मार्क्स का, ठीक है, मार्क्स का डिफरेंस लेना है और इसको बराबर कर देना है। और ये पहली कंडीशन है इसी में। और दूसरी कंडीशन, अगर दोनों स्टूडेंट फेल हैं, दोनों स्टूडेंट फेल हैं, भाई पहला 10 नंबर से फेल है दूसरा 20 नंबर से फेल है, तब भी हमें मार्क्स का डिफरेंस लेना है, तब भी हमें मार्क्स का डिफरेंस लेना है और इसके बराबर कर देना है जो percentage का डिफरेंस आ रहा है। और तीसरी कंडीशन यह है कि अगर एक पास है और दूसरा फेल है, एक पास है दूसरा फेल है, तो हमें मार्क्स ऐड कर देने हैं। हमें क्या कर देने हैं? मार्क्स ऐड कर देने हैं। बस ये तीन केस याद रख लो, दोनों पास नंबरों का डिफरेंस, दोनों फेल नंबरों का डिफरेंस, और एक पास एक फेल नंबर ऐड कर देंगे, एक पास एक फेल नंबर ऐड कर देंगे। अब इस वाले क्वेश्चन पे देखना कि खेल क्या बनेगा, इस वाले क्वेश्चन पे देखना कि खेल क्या बनेगा, यहां पर इस वाले क्वेश्चन पे देखना कि खेल क्या बनेगा, बहुत ध्यान से देखो दोस्तों। यहां पर क्या कह रहा है, अब इस क्वेश्चन पे आ जाते हैं फिर से फटाफट से जल्दी से, अब गड़बड़ मत कर देना, ठीक है, सिंगल लाइनर क्वेश्चन बन जाएगा। हमने क्या बताया, percentage का डिफरेंस लेना है। ऐसा क्वेश्चन जब कभी भी दिख जाए percentage का डिफरेंस लेना है, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, percentage डिफरेंस वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्तों, टेन परसेंट। वैल्यू कितनी आ जाएगी, टेन परसेंट। बोलो हाँ या ना, क्लियर है? अब हमने देखा एक स्टूडेंट फेल हुआ है और दूसरा स्टूडेंट पास हुआ है, दूसरा स्टूडेंट पास हुआ है, तो एक फेल एक पास नंबर को ऐड कर दो, एक फेल एक पास नंबर को ऐड कर दो और इसके बराबर कर दो, तो 30 नंबर से फेल और 30 नंबर से पास, तो 30 और 30 60 आ जाएगा। तो दोस्तों हम ये कह सकते हैं 10% 60 के बराबर है, तो 100% किसके बराबर होगा, 600 के बराबर। तो पहला केस तो यहीं से फाइनल। और जब टोटल मार्क्स मिल गए, मैक्सिमम मार्क्स मिल गए 600, तो मैं ये कह सकता हूं कि पास होने के लिए, that means passing marks, that means passing marks दोस्तों ये कितना आ जाएगा अपने पास, ये दे रखा है क्वेश्चन में 20% प्लस 30, क्योंकि 20% नंबर लाके तो फेल हो जाएगा, 30 नंबर और चाहिए पास होने के लिए, तो 20% प्लस 30, 20% कितना हो जाएगा दोस्तों 120, 600 का 20% 120 और 30, that means 150 is your correct answer. ये इस क्वेश्चन को करने की एग्जाम की अप्रोच है। बोलो भाई क्लियर है? लाइक ठोको फटाफट से भाई। ये इस क्वेश्चन को करने की एग्जाम की अप्रोच थी। अगला क्वेश्चन सारे लोग बताएंगे, अगला क्वेश्चन सारे लोग बता, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना फटाफट से, स्क्रीनशॉट डन। चले भाई आगे की तरफ, बहुत बढ़िया भाई, क्या क्या कहानियां सुना रहे हो यहाँ पर, ठीक है। चलो इधर देख लो जरा, अगला क्वेश्चन देखो, <clears throat> यहां पर देखो फटाफट से कि क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, सारे लोग बताएंगे फटाफट से। एक उम्मीदवार ने एक परीक्षा में 30% अंक प्राप्त किए और 40 अंकों से क्या हो गया दोस्तों, फेल हो गया। एक आदमी ने क्या किया, परीक्षा में 30% अंक प्राप्त किए और 40 अंकों से फेल हो गया। तो पहला क्या हो रहा है, फेल। फिर दूसरा कह रहा है एक अन्य ने 40% अंक प्राप्त किए जो 10 अंकों से फेल हो गया। दूसरा भी क्या हो रहा है दोस्तों, फेल। दूसरा भी क्या हो रहा है, फेल हो रहा है। ध्यान से समझना, पहला भी फेल दूसरा भी फेल, तो percentage का तो डिफरेंस लेना ही पड़ेगा। याद रखना percentage का तो डिफरेंस लेना ही पड़ेगा, दैट मींस 10%, percentage का डिफरेंस लेना ही पड़ेगा 10%। और ये किसके बराबर आ जाएगा, अरे भाई पहला भी फेल है और दूसरा भी फेल है, तो दोनों कंडीशन फेल है, तो डिफरेंस लेना पड़ेगा नंबरों का भी। तो पहला 40 नंबर से फेल और दूसरा 10 नंबर से फेल, और 10% की वैल्यू आ जाएगी अपने पास 30। तो दोस्तों 100% की वैल्यू कितनी आने वाली है, 100% हो जाएगा 300 के बराबर। तो मैक्सिमम मार्क्स कितने हो गए दोस्तों इस क्वेश्चन के, अधिकतम अंक पूछा है 300, अधिकतम अंक पूछा है 300 इज योर करेक्ट आंसर. बोलो भाई फटाफट से बताओ, not 500, 300 is your correct answer. Cut गया चालान यहां पर लोगों का, कट गया चालान यहां पर लोगों का भाई। 300 आप लोगों का करेक्ट आंसर आएगा, 500 क्यों लगा दिया आप लोगों ने, मुझे इतनी बात बताओ। अभी मैंने क्या बताया था, अभी मैंने क्या बताया था जरा देखना अपनी आंखों से। मैंने कहा था कि अगर पहला भी फेल है दूसरा भी फेल है तो डिफरेंस लेना है नंबरों का, तो क्यों जोड़ दे रहे हो भाई, तुमसे पूछ रहा हूं कुछ और बता रहे हो कुछ, ऐसी करके आओगे एग्जाम में। अब मैं समझ गया भाई तुम नाक कटा दोगे बिल्कुल।
तुम्हारा दिमाग कहीं और है। इसका मतलब अंबेडकर पार्क में तुम्हारा दिमाग घूम रहा है या किसी और पार्क में घूम रहा है तुम्हारा दिमाग। भाई कितना टाइम हो गया, साढ़े नौ बज चुके हैं। अब अपने दिमाग को घर पे ले आओ, ये सुबह के छह नहीं बज रहे हैं मेरे दोस्त। चलो समझ में आ गई कहानी यहाँ पर। तो टेन परसेंट की वैल्यू थ्री हंड्रेड। तो एक बार इसको बेसिक से भी देख लेते हैं, जिससे किसी के मन में कोई डाउट है तो वो डाउट कम से कम क्लियर हो जाए। चलो ध्यान से देख लेते हैं। पहले कैंडिडेट के कितने नंबर आए, थर्टी परसेंट, और थर्टी परसेंट नंबर लाने के बाद वो कितने नंबर से फेल हो गया, चालीस नंबर से। तो इसे चालीस नंबर दो और पास करो भैया, इसे पास करो, ये हो गया पास। दूसरे कैंडिडेट के कितने नंबर आए हैं, दूसरे कैंडिडेट के चालीस परसेंट मार्क्स आए हैं, और ये कितने नंबर से फेल हो गया, दस नंबर से फेल हो गया। इसको दस नंबर दो और इसको भी पास बनाओ। पास कर दिया दोनों को ग्रेस देके, ये भी पास ये भी पास, दोनों को बराबर करोगे, ये थर्टी उधर चला जाएगा तो टेन परसेंट हो जाएगा, और ये टेन इधर आएगा तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी अपने पास, थर्टी। और भैया जब दस परसेंट की वैल्यू तीस के बराबर है तो हंड्रेड परसेंट किसके बराबर होगा, या आप कह सकते हैं कि एक परसेंट किसके बराबर होगा, तीन के बराबर। And we can say that hundred percent equals to three hundred. यही पूछा था मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, अधिकतम नंबर कितने हैं इस परीक्षा के, हंड्रेड परसेंट, दैट मीन्स तीन सौ, ठीक है तीन सौ। और अब ये मत करने लगना कि सर इस, इस वाले एग्जाम में नॉर्मलाइजेशन नहीं हो रहा है क्या, नंबर तो ज्यादा भी आ सकते हैं। तो ये भाई ये रियल एग्जाम नहीं, क्वेश्चन है मैथ का, ध्यान से देखना इसको। अब अगर ये पूछ ले कि पासिंग मार्क्स कितने हैं, अगर ये पूछ ले कि पासिंग मार्क्स कितने हैं, तो थर्टी परसेंट प्लस फोर्टी, तो तीन सौ का तीस परसेंट नब्बे और प्लस चालीस करोगे तो आंसर आ जाएगा वन थर्टी, आंसर आ जाएगा वन थर्टी। मतलब तीन सौ में से एक सौ तीस नंबर ले आओगे तो पास हो जाओगे, तीन सौ में से एक सौ तीस नंबर ले आओगे तो पास हो जाओगे। सभी का इतना आ रहा था, सारे लोग बताओ फटाफट से, लाइक ठोको दोस्तों अगर मजा आ रहा है तो। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं कि क्या कहना चाह रहा है। Next question, without copy pen करना है इस वाले क्वेश्चन को, देखता हूं कौन कौन कर पाएंगे। चलिए बहुत अच्छी बात है, रेगुलर बेसिस पे जुड़ना है सुबह छह बजे वाली क्लास में और नौ बजे वाली क्लास में। याद रखना दोस्तों, सुबह छह बजे ब्लैक मैजिक और नौ बजे आप लोगों के लिए एसएससी का खेल दिल से धमाकेदार तरीके से। मेरे भाई क्या कह रहा है यहां पर देखो यार, एक उम्मीदवार ने एक परीक्षा में, अब जल्दबाजी मत करना और आंसर करेक्ट बताना। एक उम्मीद क्या करना है, percentage का डिफरेंस लेना है, कुछ नहीं करना, percentage का डिफरेंस लेना है, चाहे पास हो या फेल इस बात से मतलब नहीं है। तो percentage का डिफरेंस तो लेना ही पड़ेगा, तो दैट मींस टेन परसेंट, और इसे किसके बराबर करें, तो एक स्टूडेंट फेल हो गया और दूसरे वाले को देख लो, दूसरा वाला पास हो गया, तो एक फेल है एक पास है, एक फेल एक पास, समझ में आ रही है बात, एक फेल एक पास।
जोड़ दो दोनों को, एक फेल एक पास जोड़ दो, ये छह नंबर से पास फेल हो गया और ये कितना हुआ है, छह नंबर से पास हो गया, तो छह और छह कितना आ जाएगा दोस्तों, बारह। तो टेन परसेंट की वैल्यू ट्वेल्व है, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितना आ जाएगी दोस्तों आपके पास वन ट्वेंटी। हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितना आ जाएगी one twenty, and answer is B. B is your correct answer. कितने लोगों का बी आंसर आ रहा था बताओ, फटाफट से बताओ कितने लोगों का बी आंसर आ रहा था। ये बात समझ गए, बोलो हाँ या ना। अरे भाई ये बात समझ गए कि जल्दी से बोलो। अब एक बात सुनो, अगर किसी की शादी हो जाए और हस्बैंड और वाइफ दोनों के दोनों लड़ाका हो, लड़ाका समझते हो किसे बोलते हैं भाई, सुबह ही सुबह एक ने एक को सुनानी शुरू कर दी और दूसरा कह रहा तू नंबरी तो मैं दस नंबरी, है ना, तू नंबरी तो मैं दस नंबरी, ले तूने मुझे बोला तो ले मैं भी तुझे बोलता हूं, घड़ाघट एकदम अफरा तफरी मच गई और अंट संट बकना शुरू कर दिया, लड़ाई हो जाएगी सुबह ही सुबह, है ना। तो और एक डाउन है, मतलब एक थोड़ा सा नम्र स्वभाव का है और दूसरा कैंडिडेट जो है, सपोज ऐसा मान लो कि भैया पति बेचारा नम्र स्वभाव का है और पत्नी बेचारी एकदम घमासान तरीके की है, तो क्या हो जाएगा, घर में लड़ाई होगी ही नहीं, बेचारी पत्नी बोलती रहेगी, आदमी बेचारा ऐसे करके चुप बैठा रहेगा और अपने काम में लगा रहेगा, चला जाएगा बेचारा घर से बाहर कुछ काम धाम करने, है ना, तो कुछ होगा ही नहीं। वहां पे क्या होगा, पॉजिटिव कंडीशन बनेगी। तो ध्यान रखना, अगर दोनों फेल हो गए, मतलब दोनों ही एक से हो गए फेल, तो क्या होगा, माइनस हो जाएगा। दोनों ही पास हो गए तो भी माइनस हो जाएगा। अगर दोनों ही एक से हो गए, मतलब दोनों चुप चुप मिल गए, बेचारा पत्नी भी नहीं बोल रही, पति भी नहीं बोल रहा है, तो क्या ही यार होगा, ऐसा लगेगा घर है या कबूतर खाना, पता ही नहीं चल रहा है कि कोई है भी, रहता भी है कि नहीं रहता है यहाँ पर, है ना। तो क्या है कि एक पास एक फेल तभी ऐड करेंगे, ये ध्यान रखना, नंबर एक पास एक फेल तभी ऐड करेंगे और percentage का डिफरेंस लेना है हमेशा। क्लियर है यहां तक चीजें? अरे बताओ भाई जरा, अरे भाई फटाफट से बताओ जल्दी से, समझ में आ रही है, मजा आ रहा है यहाँ पर चीजें, चलें आगे की तरफ। अरे और क्या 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 समझ रहे हो, क्या समझ रहे हो भाई, ये समझ लेना, अगर दोनों में से एक भी, मतलब अगर दोनों चीजें एक सी हो गई ना, तो वो कहेगा तू वीर अपने घर का तो मैं भी वीर हूं, ये ले फिर आजा लड़ाई होगी यहां पर, तो इस तरीके की चीजें हो जाएंगी। दूसरा एक दूसरे को वीर को देख के ना, मतलब घमासान वाली स्थिति पैदा हो जाएगी। तो भाई ये चीज कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। तो चलो आगे की तरफ मूव करते हैं, देख लेते हैं कि आगे क्या कहना चाह रहा है। चलो बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा। एक व्यक्ति की आय दस हजार है और उसका खर्च छह हजार है और इस प्रकार चार हजार रुपए की बचत होती है। तो इसमें कौन सी नई बात दे दी भाई, दस हजार रुपए खर्च कर कमा रहा है, छह हजार खर्च कर रहा है, तो सेविंग तो चार हजार की है। इतनी तो बात क्लियर है सभी को, घबराना मत इस क्वेश्चन को देख के, देखना देखो क्या कहना चाहता है आगे देखो। अगले वर्ष उसकी आय में दस प्रतिशत की वृद्धि होती है, ठीक है, उसके व्यय में 20% की वृद्धि होती है। अब उसकी बचत पिछली बचत से कितने प्रतिशत कम है? चलिए भाई फटाफट बताइए सारे के सारे लोग। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार भाई। अरे भाई चलो लाइक ठोकते चलो फटाफट से, जितने लोग हैं यहां पर उतने उससे ज्यादा ही लाइक होने चाहिए। आप लोगों का प्यार जो है ना वो बेहतरीन तरीके से मिलना चाहिए। चलो यहां पर देख लेते हैं दोस्तों। देखिए एक बात ध्यान से समझ लेना, इनकम फॉर्मेट यही रहेगा, फॉर्मेट किसी भी कंडीशन पे चेंज मत कर देना, गड़बड़ हो जाएगी। Income minus expenditure equals to savings, income minus expenditure equals to savings, got it. दस हजार रुपए उसकी इनकम है, छह हजार रुपए उसका खर्च है, छह हजार रुपए उसका खर्च है, तो उसकी सेविंग आ गई फोर थाउजेंड। सेविंग कितनी आ गई? Four thousand. अब आगे जो बोला गया है वो है असली खेल। दस परसेंट इनकम इंक्रीज हो गई, तो हमने ये देखा कि उसकी इनकम दस परसेंट इंक्रीज होने के बाद मतलब एक हजार रुपए इंक्रीज हो जाएगी, और अब जो इनकम हो गई वो हो गई ग्यारह हजार रुपए। कितनी हो गई? ग्यारह हजार। और उसने अपना खर्च भी कितना बढ़ा दिया दोस्तों? ट्वेंटी परसेंट बढ़ा दिया। कितना बढ़ा दिया? ट्वेंटी परसेंट बढ़ा दिया। तो ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा? छह हजार का बारह सौ रुपए। उसने अपना खर्च बारह सौ रुपए बढ़ा दिया, तो मैं ये कह सकता हूं उसका खर्च हो गया अब सेवन टू डबल जीरो। कितना हो गया दोस्तों? Seven two double zero. ग्यारह हजार इनकम है, सेवन टू डबल जीरो खर्च है, तो यहां पर कितने बचेंगे उसके? अड़तीस सौ रुपए बचेंगे। कितने रुपए बचेंगे? अड़तीस सौ। इससे अच्छा तो पहले ही ठीक था, चार हजार रुपए बचा रहा था, भली उसकी इनकम बढ़ी। तो कितने रुपए उसके कम हो गए सेविंग में? दो सौ रुपए। कहां से? चार हजार से। कहां से दोस्तों? चार हजार से। इंटू हंड्रेड करोगे, दो जीरो से दो जीरो क्लियर, और चालीस से that means five percent is your correct answer. पांच परसेंट सेविंग कम हो जाएगी, पांच परसेंट सेविंग कम हो जाएगी। कितने लोगों का पांच परसेंट आंसर आ रहा है? फटाफट से बताइए जल्दी से सारे लोग, कितने लोगों का पांच परसेंट आंसर आ रहा है? सभी का इतना आ रहा था? सभी का इतना आ रहा है पांच परसेंट। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या कहना चाह रहा है। बहुत ध्यान से चीजों को देखना है, ठीक है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। चलो इस वाले क्वेश्चन को ना थोड़ा सा थोड़ा सा दिमाग लगा के करना, क्योंकि इसके बाद जो क्वेश्चन आने वाला है तोड़ के रख देगा एकदम, समझ लेना दिमाग के ना होता ना पेच खोल दिए दिमाग के, तो ऐसा क्वेश्चन है अगला वाला। अब देखते हैं ये क्या है। पहले the population of a village is decreased by 12% and 10% in two successive years. मतलब लगातार दो वर्षों में जो गांव की जनसंख्या है वो पहले वर्ष में 12% और दूसरे वर्ष में 10% डिक्रीज होती है। What percent population is decrease after two years? तो दो साल के बाद जनसंख्या कुल मिला के कितने परसेंट डिक्रीज हो जाएगी ये हमें बताना है। चलिए भाई फटाफट से बताइए, देखता हूं कि कौन कौन इस क्वेश्चन का आंसर बता सकता है। देखता हूं कौन कौन इस क्वेश्चन का आंसर बता सकता है। चलो फटाफट से जल्दी से। ए ए बता रहे हैं भाई यहां पर ये लोग।
बताइए भाई क्या इसका आंसर होगा ए? चलो देखते हैं। चलो चलो ए सभी का इतना आ रहा है। नेट चेंज का फॉर्मेट देखना दोस्तों बहुत ध्यान से। Net change, net change in percentage क्या होता है दोस्तों? X plus Y plus X Y upon hundred percent, X plus Y plus X Y upon hundred percent, ये फॉर्मेट रहता है आप लोगों का, ये फॉर्मेट रहता है। दोनों डिक्रीमेंट दे दिए बारह और दस, तो that means minus का ट्वेल्व एंड माइनस का टेन एंड प्लस माइनस का ट्वेल्व इंटू माइनस का टेन ओवर हंड्रेड ओवर हंड्रेड, ये कितना आ जाएगा दोस्तों? बीस, बारह और दस कितना हो जाएगा दोस्तों अपने पास? बाईस हो जाएगा, बाईस हो जाएगा, वो भी माइनस का, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो क्लियर, एंड ये वैल्यू हो जाएगी प्लस का वन पॉइंट टू, एंड ओवरऑल जब रिजल्ट देखोगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी पॉइंट एट, वो भी माइनस का, और माइनस का मतलब होता है डिक्रीमेंट। तो first one is your correct answer. बोलो दोस्तों क्लियर है कि नहीं क्लियर है? तो इस वाले तरीके से नेट चेंज निकल सकता था इस फॉर्मूले से, कुछ और करने की जरूरत तो नहीं थी, यही फॉर्मूला काफी था। बोलो दोस्तों यही फॉर्मूला काफी था इस क्वेश्चन में बेड़ा पार लगाने के लिए। क्लियर था? तुक्का लगा दिया, अरे वाह बहुत बढ़िया भाई, बहुत शानदार, तुक्के में भी सही हो गया। ऐसे क्वेश्चंस में भी तुक्का लगाओगे, शर्म नहीं आ रही आप लोगों को ये सब बातें बोलते हुए मेरे भाई एके। चलो अगला क्वेश्चन पे आ जाओ जरा, देखते हैं कि अगला क्वेश्चन कौन कौन कर पाएगा। बेहतरीन तरीके का बेहतरीन क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो भैया उड़ाओ जरा, अगला क्वेश्चन उड़ाओ, देखते हैं कि कौन कौन करेगा इस वाले क्वेश्चन को। सारे लोग करेंगे और एक भी स्टूडेंट यहां पर इस क्वेश्चन को गलत नहीं करेगा। खेल बहुत ही प्यारा लगेगा यहां पर आप लोगों को, अगर percentage की फ्रैक्शन वैल्यू पता है आपको, अगर percentage की फ्रैक्शन वैल्यू पता है तो इस क्वेश्चन को उड़ा दोगे, मुझे पता है इतनी बात। चलो भाई फटाफट से बताओ, देखते हैं कि कौन कौन कर पाता है। चलो भाई उड़ाओ जरा जल्दी से, देखते हैं कि कौन कौन कर पाता है इस वाले क्वेश्चन को, उड़ाइए जरा जल्दी से भाई। एक गांव की जनसंख्या में लगातार चार वर्षों में साढ़े बारह परसेंट, साढ़े sorry fourteen point two eight percent, sixteen point six seven और ट्वेंटी परसेंट की कमी हो रही है। लग, कहां जा रहे हैं ये लोग, ये सब लोग छोड़ छाड़ के मर मरा रहे हैं क्या? मुझे लग रहा है चाइना की बात चल रही है। ठीक है चलिए खैर देख लेते हैं। एक गांव की जनसंख्या में चार साल में लगातार डिक्रीमेंट हुआ है, उठा लो परसेंट। अब यहां पे तो फॉर्मूला काम नहीं करेगा ना वो वाला, या कर जाएगा काम? नहीं करेगा काम यहाँ पे, और करने की कोशिश भी करोगे करवाने की तो भाई हालत खराब हो जाएगी आंसर पे पहुंचने में। सक्सेसिव रेशियो मेथड यहां पर काम आएगा। आंसर की तरफ देख लेते हैं कितने लोगों का आंसर आ रहा है। फिफ्टी, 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 चलो देखते हैं कि फिफ्टी होगा या फिफ्टी सेवन होगा, फिफ्टी होगा या फिफ्टी सेवन होगा या फोर्टी एट पॉइंट एट होगा, ध्यान से देखना है बस यहां पर, ठीक है। चलो लाइक ठोकते चलिए दोस्तों फटाफट से। अच्छा देखते हैं यहां पर ध्यान से चीजों को देख लेना। ये कह रहा है यहां पर ट्वेल्व पॉइंट फाइव, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का मतलब होता है दोस्तों एक बटे आठ। बोलो यहां पर चीजें क्लियर। फोर्टीन पॉइंट टू एट परसेंट का मतलब कितना होता है? फोर्टीन पॉइंट टू एट परसेंट का मतलब होता है दोस्तों एक बटे सात, वन बाई सेवन। और तीसरा क्या दे रखा है अपने पास? सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन, या मैं ट्वेंटी परसेंट लिख लेता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। ट्वेंटी परसेंट का मतलब होता है एक बटे पांच, और इसको इधर लिख लेता हूं, ठीक है। सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट का मतलब होता है एक बटे छह, इसका मतलब होता है एक बटे छह, इसका मतलब होता है एक बटे आठ, इसका मतलब होता है एक बटे सात, और इसका मतलब होता है एक बटे पांच। बोलो यहां तक ये चीजें क्लियर हैं? इसमें किसी को डाउट तो नहीं है कहीं से कहीं तक भी percentage की फ्रैक्शन वैल्यू में? अब हर साल डिक्रीमेंट है, हर साल डिक्रीमेंट है, तो यहां पर लिखोगे आप इनिशियल। बहुत ही प्यार से आप इस क्वेश्चन को करिएगा दोस्तों, और प्यार प्यार में ही आपका आंसर आ जाएगा, देख लेना जरा, ठीक है भाई। फाइनल तो पहले साढ़े बारह परसेंट की कमी, अगर कोई वैल्यू आठ है तो आठ में से एक कम होके कितनी रह जाएगी दोस्तों? सेवन रह जाएगी। कितनी रह जाएगी? सेवन। क्लियर। दूसरा, अगर सेवन है तो सेवन से एक कम होके कितनी रह जाएगी? सिक्स रह जाएगी। फिर तीसरा, अगर सिक्स है तो सिक्स में से एक कम होके कितनी रह जाएगी? फाइव रह जाएगी। और यहां पे अगर फाइव है तो फाइव में से एक कम रह के कितनी हो जाएगी? फोर रह जाएगी। बोलो यहां पर किसी भी तरीके की कोई दिक्कत? एक बात समझ लेना बहुत ध्यान से, अगर डिक्रीमेंट है तो माइनस करोगे, और अगर इंक्रीमेंट होगा तो जोड़ जोड़ के लिख दोगे, न्यूमिनेटर को ऐड करके लिख दोगे। क्लियर है? यहां पर बात समझ में आ रही है? बस इस साइड से इस साइड की अगर कोई वैल्यू दिखाई दे रही है तो उसे काट सकते हो। सात से सात क्लियर, छह से छह क्लियर, पांच से पांच क्लियर। मैं ये कह सकता हूं कि अगर पॉपुलेशन पहले आठ थी तो अब पॉपुलेशन कितनी हो जाएगी? चार हो जाएगी। पचास परसेंट पॉपुलेशन गायब हो चुकी है। फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन क्या हो गई है? कम हो चुकी है। C is your correct answer. <clears throat> प्यार हो जाएगा मैथ से, चिंता मत करो, रेगुलर प्रैक्टिस करो। देखो यार एक बात सुन लेना, कोई शॉर्टकट नहीं है, कोई मैं ऐसी बात नहीं बताऊंगा आपको जिसकी वजह से आपको ऐसा लगे कि हाँ ये चीज पढ़ने के बाद, ये मंत्र बोलने के बाद मैथ से प्यार हो जाएगा। नहीं भाई, ये सब बातें बेवकूफ बनाने वाली बातें हो जाएंगी भाई। करना क्या है फिर? करना यह है यार कि जो कॉमन सी चीज है प्रैक्टिस, वही करो। रेगुलर प्रैक्टिस करोगे आपका इंटरेस्ट डेवलप होना शुरू हो जाएगा। जिस दिन अपने आप से शर्त लगा ली ना कि यार नौकरी लेनी है इस साल, लेनी है तो लेनी है, ये सोच के नहीं लेनी है कि मेरे पड़ोसी ने नौकरी ले ली, या मेरे चाचा का लड़का बहुत ऊपर पहुंच गया, मैं ऐसे ही रह गया ठलुआ सा, ये सोच के नहीं करनी मेहनत। ये करनी है कि मेरे को अपना स्टेटस बनाना, बात खत्म हो गई। कोई सी भी नौकरी लेनी है, लेनी है इस बार। अगर आप ये लक्ष्य बना लोगे तो निश्चित रूप से सफलता मिलेगी दोस्तों आप लोगों को। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने देखते हैं कि कौन कौन कर पाएगा। अच्छा, मिक्सचर से भी क्वेश्चन रहते हैं percentage पर, तो मिक्सचर जैसे चैप्टर में भी percentage का बहुत हाई यूज रहता है, रेशियो और percentage का। मिक्सचर को रेशियो और percentage का कोर एप्लीकेशन माना गया है। हालांकि सबसे ज्यादा कोर एप्लीकेशन percentage का कंपाउंड इंटरेस्ट को माना गया है, बट मिक्सचर में भी रेशियो और percentage का भयंकर यूज है मेरे दोस्त, बेहतरीन तरीके का। क्लियर है भाई? सर पिछले क्वेश्चन में ये रूल नहीं लगेगा क्या? कौन सा वाला? पिछले क्वेश्चन में कौन सा वाला रूल देखें जरा। ये क्वेश्चन पिछले वाले क्वेश्चन में, इस वाले में लग जाएगा, क्यों नहीं लगेगा? ये लो लगा देते हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात है। ये लो भाई लगा देते हैं यहां पर, इसमें कौन सी बड़ी बात है, पिछले वाले क्वेश्चन में भी ये वाला रूल लगा देते हैं। ध्यान से देखना, ये रहा, अच्छी चीज पूछी आपने, ये लो, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ध्यान से देखना, इसी क्वेश्चन की बात कर रहे हो। ये लो, ये लो भाई, बारह परसेंट का मतलब कितना होता है, फटाफट से बताओ जरा जल्दी से। बारह परसेंट का मतलब होता है बारह बटे सौ, होता है कि नहीं होता है? चार से तीन बार और चार से पच्चीस बार, तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी आ गई, थ्री बाई ट्वेंटी फाइव। दस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, दस बटे सौ, यानी कि एक बटे दस। बोलो क्लियर है कि नहीं क्लियर है? दोनों डिक्रीमेंट है तो बस खेल जाओ। एक वैल्यू 25 है तो 25 से तीन कम हो गई, कितनी रह गई, 22 रह गई। और दूसरी वैल्यू 10 है तो 10 से एक कम हो गई, कितनी हो गई दोस्तों, 9 हो गई। कितनी हो गई, 9। मल्टीप्लाई करोगे यहां से पता चल जाएगा कोई वैल्यू अगर 250 थी तो अब कितनी हो गई, 9 दूनी 18 और 9 दूनी 18 और एक 19, 198 अपने पास वो क्या हो गई, रह गई, 198 रह गई। कितने की कमी आई यहां से, यहां से कितने की कमी आई इसको देख लो, 52 की कमी आई किस पर दोस्तों, यहां से देखना जरा 250 पर, 250 पर इंटू हंड्रेड कर लोगे, इंटू हंड्रेड, पच्चीस से चार बार और 25 से वाली वैल्यू 10 बार, सॉल्व करोगे यही आ जाएगा आपके पास। सॉल्व करोगे 20.08 आ जाएगा। क्लियर है? तो दोनों तरीके बता दिए मैंने आपको इस क्वेश्चन को करने के। बोलो भाई फटाफट से जल्दी से, हाँ या ना? क्लियर है? दिल्ली पुलिस में भी धमासा धमाके से अभी हम लोग पढ़ाई स्टार्ट करेंगे आप लोगों के लिए बेहतरीन तरीके से। चलो ये क्वेश्चन में डाउट तो नहीं है, तो समझ में आ गई कि percentage की फ्रैक्शन वैल्यू कहां पर यूज होगी और कोर फॉर्मूला नेट चेंजेस का कहां पर यूज होगा, ये आप लोग भली भांति आप लोग समझ चुके हैं। अगले क्वेश्चन की हम लोग बात कर रहे थे मिक्सचर वाले की। कह रहा है कि एक वैज्ञानिक अपने घोल में 10% पानी मिलाता है, लेकिन वह इससे संतुष्ट नहीं है, इसलिए वह पिछले मिश्रण में फिर से 10 परसेंट अधिक पानी मिलाता है। यदि वैज्ञानिक इसे क्रय मूल्य पर बेचता है तो उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा? चलिए फटाफट से बताइए दोस्तों। प्रॉफिट का हालांकि कॉन्सेप्ट यहां पर आ चुका है, मगर कॉन्सेप्ट कोर percentage का ही रहेगा। देखता हूं कि कौन कौन कर पाएगा। फटाफट से यहां पर बताया है आंसर। चलो इस क्वेश्चन के लिए ना टाइमर छोड़ता हूं आप लोगों को और आपके कमेंट्स पढ़ता हूं दोस्तों। मैं आपके कमेंट्स पढ़ता हूं, कितने प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं आप लोग। जरा देखता हूं मैं यहां पर कि कौन कौन इस क्वेश्चन का आंसर बता सकता है। तीस सेकंड का टाइम दूंगा बस, जस्ट कितने सेकंड का? तीस सेकंड का टाइम दूंगा। इक्कीस सुखराम, काजल कुमारी इक्कीस, गुप्ता बहुत बढ़िया इक्कीस, बी पूरन इक्कीस, और देख लेते हैं भाई महादेव राणा इक्कीस, एम वर्मा इक्कीस, किंग मिर्जापुर इक्कीस, किंग बहुत बढ़िया। सारे लोग ऑलमोस्ट 21 21 21 21 कर रहे हैं। चलो भाई टाइम तो आउट, खेल समझ गए आप लोग, मुझे लग रहा है आप लोग खेल समझ गए। बस यहीं पर चीजों को देख लो, देखना कैसे ऐसे क्वेश्चन का ना कॉन्सेप्ट समझना, बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट है, मजा आएगी आप लोगों को इस क्वेश्चन को समझने में। मैंने ये मान लिया कि उस दूधिये के पास, सॉरी दूधिया साइंटिस्ट है, उस साइंटिस्ट के पास 100 लीटर मिक्सचर है। कितने लीटर मिक्सचर है दोस्तों? 100 लीटर मिक्सचर है, और जिसकी कीमत एक रुपए पर लीटर है। जिसकी कीमत कितनी है दोस्तों, बहुत ध्यान से देखना, जिसकी कीमत एक रुपए पर लीटर है। बोलो क्लियर? तो यहां से मुझे पता चलेगा कि उसका जो कॉस्ट प्राइस है, फॉर्मेट फॉर्मेट थोड़ा ना चेंज हो जाएगा, उसका जो कॉस्ट प्राइस है वो कितना आ गया दोस्तों, हंड्रेड रुपीज आ गया। तो पहला पॉइंट तो ये क्लियर हो गया। सपोज मैंने मान लिया उसके पास क्या है, सौ लीटर दूध है, प्योर दूध है, साइंटिस्ट वाइंटिस्ट कुछ नहीं है, ये ये एक दूधिया है, ऐसा मान के चलो। अब इसने क्या किया, इसमें दस परसेंट पानी मिला दिया, जैसा क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है दस परसेंट पानी मिलाता है, तो उसके पास सौ लीटर तो था ही, उसने सौ लीटर में दस परसेंट पानी मिला दिया, तो अब वैल्यू कितनी हो गई दोस्तों उसके पास, एक सौ दस लीटर। मगर हम्म संतुष्ट कैसे होगा वो, संतुष्ट नहीं हुआ भाई, कह रहा है अरे एक सौ दस है, अभी और मिला सकता हूं मैं इसमें, तो इसने इसी वैल्यू का दस परसेंट पानी फिर से मिला दिया, तो एक सौ दस का, सौ का दस परसेंट दस, एक सौ दस का दस परसेंट कितना हो जाएगा दोस्तों, ग्यारह लीटर। तो इसने यहां पर ग्यारह लीटर पानी फिर से मिला दिया, अब टोटल मिक्सचर कितना हो गया, एक सौ इक्कीस लीटर हो गया। अब टोटल मिक्सचर एक सौ इक्कीस लीटर हो गया, और वो कह रहा है कि क्रय मूल्य पर ही बेचता है, और क्रय मूल्य कितना है दोस्तों, एक रुपए प्रति लीटर। क्रय मूल्य कितना है, एक रुपए प्रति लीटर। तो एक सौ इक्कीस लीटर को एक रुपए के हिसाब से बेचेगा तो इसे एक सौ इक्कीस रुपए मिलेंगे। इनपुट था सौ रुपए, मिले हैं एक सौ इक्कीस। कितने परसेंट का प्रॉफिट हुआ है दोस्तों, twenty one percent gain, twenty one percent gain. Question में मजा आया कि नहीं आया, सारे लोग बताओ, क्वेश्चन में मजा आए कि नहीं आया?
चलो यार, प्रैक्टिस करोगे तो मैथ का जादूगर बन जाओगे। अब वो कहानी सुने, पहले मैं बचपन में मैथ में बड़ा कमजोर था, हाँ हाँ एक दिन मुझे मिला आकाश सर का साथ और मेरी तो जिंदगी ही बदल गई दोस्तों। तो ये वाली कहानी मैथ में नहीं होती। देखें ऐसे इस टाइप के एडवर्टीजमेंट, पहले मैं बचपन में बहुत पतला दिखता था, पर जिस दिन से मैंने ये खाना शुरू किया है कॉलेज में मेरी इमेज बन गई, सारे लोग मेरे दोस्त हो गए। हाँ, ऐसा कुछ देखा है कि नहीं देखा? तो मैथ में ये सारी चीजें नहीं चलती भाई, मैथ में ये नहीं चलता कि पता चला कोई दवाई दे दी आपको और आपको मैथ आ गया। प्रैक्टिस कर मेरे भाई, सब कुछ बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। चलो <clears throat> चलो आगे की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, ठीक है। चलिए भाई फटाफट से अच्छा लाइक ठोको यार सारे लोग, मजा आ रहा है तो लाइक ठोको सारे लोग हैं, <clears throat> बढ़िया लग रहा है सब कुछ, लाइक ठोके फिर फटाफट से 500 प्लस लाइक फटाफट से करो दोस्तों। देखते हैं आगे क्या कह रहा है। रोहित अपनी मासिक आय का 30% खाद्य पदार्थों पर, ध्यान से, शेष का 40% वाहन और कपड़ों पर, शेष का 40%, ध्यान से समझना, इन क्वेश्चंस में एक अलग पॉइंट रहता है। यहां पर कह रहा है शेष का, शेष मतलब यह होता है कि जो पहले खर्च कर चुका है उसके बाद जो राशि बची है उसका सत्तर, उसका 40% खर्च कर रहा है। कहां पर? वाहन और कपड़ों पर, ट्रांसपोर्ट और क्लोथ्स पर। उसके बाद कह रहा है और शेष का 50% बचाता है। इसका मतलब यह हुआ उसके बाद जो पैसा बच रहा है उसका 50% बचा रहा है। यदि उसका मासिक वेतन 18,400 रुपए है तो उस वह हर महीने कितना पैसा बचाता है यह हमें बताना है। हर महीने कितना पैसा बचाता है। क्लियर है भाई? चले चलो देख लेते हैं यहां पर क्या खेल कहने वाला, ठीक है। फटाफट से लाइक 500 प्लस, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, थैंक यू गाइस, 500 पार हो चुके हैं। आगे आगे देखते हैं यहां पर क्या कहना है। अच्छा, ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए ना दो केस समझना मेरी बात। अगर आप 18,400 को लेके चलोगे तो कैलकुलेशन के चक्कर में फंस जाओगे। क्या हो जाएगा? कैलकुलेशन के चक्कर में फंस जाओगे। तो फिर क्या करें भाई, फिर क्या करें आकाश सर, करना क्या है, 100 पे खेल जाओ यार। मैंने मान लिया कि उस आदमी की जो इनकम है, उस आदमी की जो इनकम है वो 100 दे रखी है। उस आदमी की इनकम कितनी दे रखी है, 100। अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना, वो 30% खाने पर खर्च करता है, किस पर? फूड आर्टिकल्स पर। तो इस 100 में से 30 रुपए उसने फूड आर्टिकल पर खर्च कर दिए, तो बचे कितने उसके पास? 100 थे, तो बचे कितने उसके पास दोस्तों? 70 रुपए बचे। जो बच रहा है उसको मैं बॉक्स में लिखता चल रहा हूं और जो खर्च करता चला जा रहा है उसको मैं सर्किल में कन्वर्ट कर रहा हूं, ठीक है। जो बच रहा है उसको बॉक्स में बना रहा हूं और जो खर्च कर रहा है उसको सर्किल में नहीं, उसको ओपन ही रहने देते हैं, ठीक है, उसको ओपन। अब यहां पर आगे क्या बोला, शेष का 40% वाहन और कपड़ों पर। तो शेष तो ये बचा है मेरे पास, ये बचा कि नहीं बचा? शेष का 40%, तो 70 का 40%, देखो 70 का चालीस परसेंट, चालीस बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो क्लियर, कितना आ जाएगा अट्ठाईस। ये अट्ठाईस, अब देख लेते हैं कहां कहां पर खर्च कर रहा है, उसको भी लिख देते हैं, क्योंकि कई बार एग्जाम में ना वो चीजें भी पूछता है। तो ये यहां पर काय का खर्च हुआ है इसका, फूड आर्टिकल्स का, और यहां पर किस चीज का खर्च हुआ है, फोर्टी परसेंट कन्वेंस एंड क्लॉथ, तो ये सी सी में इसका खर्च हुआ है। ये पैसा कहां पे खर्च हुआ है, फूड में, और ये हुआ है सीसी में। अब उसके बाद इसके पास कितना, अब इसके बाद इसके पास कितना बचा है दोस्तों, अब अट्ठाईस रुपए खर्च हो गए, सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस तो कितना बचेगा, सात छंग बयालीस। हम ये कह सकते हैं कि इसके पास अभी भी बयालीस रुपए बचे हैं। ये बचे हैं कि नहीं बचे हैं, अट्ठाईस रुपए खर्च करने के बाद। अब ये कह रहा है कि शेष का पचास परसेंट बचाता है, तो ये शेष है, इसका पचास परसेंट मतलब इक्कीस रुपए की उसकी सेविंग है। सेविंग कितनी है, इक्कीस रुपए की। ये आ गई अपने पास सेविंग, सेविंग आ गई अपने पास, इक्कीस रुपए की सेविंग है उसके पास। मगर कब, जब वो सौ रुपए कमाता है। एक्चुअल में उसकी कमाई कितनी है, ध्यान से देखो, इस सौ की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है one eight four double zero, one eight four double zero, अठारह हजार चार सौ। कितने गुना है दोस्तों, ये वैल्यू एक सौ चौरासी गुना है। कितने गुना, एक सौ चौरासी गुना है। तो ये जो सेविंग है ये भी एक सौ चौरासी गुना हो जाएगी, ये सेविंग भी एक सौ चौरासी गुना हो जाएगी। फटाफट से बताओ आंसर कितने लोगों का आ रहा है, फर्स्ट वन कितने लोगों का आंसर आ रहा है। कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ेगी, पूछो क्यों कैलकुलेशन करनी नहीं पड़ेगी, पूछो क्यों दोस्तों, क्योंकि चार किसी और ऑप्शन में नहीं है, पहले ही ऑप्शन में दे रखा है चार, चार किसी और ऑप्शन में नहीं था, पहले ही ऑप्शन में चार दे रखा है। मुझे बताओ ऐसे क्वेश्चंस को करने का तरीका समझ में आया, गलत तो करके नहीं आओगे, चीजें क्लियर हैं। यहां पर देखो कितने प्यार से मैंने चीजों को समझाया। अब वही पूछ लेता कि बताओ उसने खाने पर कितने खर्च किए, तो मुझे दिखाई दे रहा है फूड पे थर्टी खर्च किया है। तो अगर ये पूछता खाने पे कितने खर्च किए तो इसको एक सौ चौरासी से मल्टीप्लाई कर देते थर्टी को, तो आ जाता कि नहीं आ जाता खेल, बोलो हाँ या ना। तो आप कहोगे यस सर आ जाता। First one is your correct answer. सारे लोग बताएं जरा, बोलो जरा। <clears throat> फ्रैक्शन वैल्यू से इस वाले क्वेश्चन को फ्रैक्शन वैल्यू से लगाना चाहते हो, लगाते हैं, चलो देख लेते हैं। ये लो, अरे लगा तो पता नहीं कैसे कैसे सकते हो यार, तुम जो सोच भी नहीं सकते वो तरीका भी हम इसमें लगा देंगे, ठीक है। हम लाए हैं तूफान से कश्ती निकाल के, इस देश को रखना मेरे बच्चों संभाल के। चलो आ जाओ, बेसिक तरीका जानना चाहते हो ग्राफ से हटके, तो ये लो मेरे भाई बेसिक पे खेल लो, इसमें कौन सी बड़ी बात है। अट्ठारह हजार चार सौ रुपए थे उसके पास, और पहले उसने कितना खर्च कर दिया दोस्तों, तीस परसेंट खर्च कर दिया, तो उसके पास कितना बचा, अठारह हजार चार सौ का सत्तर परसेंट बचेगा कि नहीं बचेगा, बोलो हाँ या ना। तो आप कहोगे यस सर, सात सत्तर परसेंट का मतलब सात बटे दस।
ये वैल्यू बची, यही रिमेनिंग वैल्यू है। अब इस वैल्यू का 40% खर्च कर दिया, इसका मतलब इसमें से भी 40% उड़ा दिया, तो इसी वैल्यू का 60% बचेगा कि नहीं बचेगा? तो ये लो 60% लिख दिया। और फिर इस वैल्यू का 50% बचाता है, तो इस वैल्यू का 50% मतलब एक बटे दो, ये हमें फाइंड करना है। ये है क्वेश्चन, ये है तरीका करने का। मगर फिर आप कहोगे सर ये तो एक लाइन में हो गया, तो फिर पहला वाला तरीका क्यों करा? बताऊंगा अभी क्यों करा पहला वाला तरीका, ये क्यों नहीं करा मैंने, सब जानते हैं ये वाला तरीका, दूसरा भी सब जानते हैं, मगर मैंने दूसरा पहला वाला तरीका क्यों किया है ये मैं अभी बता दूंगा आप लोगों को। देखो दोस्तों, दो जीरो से दो जीरो क्लियर, बोलो हाँ या ना। दो जीरो से दो जीरो क्लियर, सात छंग बयालीस या दो से तीन बार सात या इक्कीस, एक लाइन में आंसर आ गया कि नहीं आ गया? One four, one eighty four plus into twenty one, एक लाइन में आंसर आ गया one eighty four into twenty one and answer is three eight six four, answer is three eight six four. Single line में आंसर बना एक लाइन में। फिर आप कहोगे सर आपने वो वाला तरीका क्यों बताया ग्राफ वाला? मेरे भाई एक बात समझ लेना ग्राफ में, क्योंकि जरूरी नहीं है कि वो आपसे फाइनल वैल्यू पूछे, जरूरी नहीं है कि वो आपसे फाइनल वैल्यू पूछे, क्योंकि अगर फाइनल वैल्यू पूछेगा तब तो आप वो वाला तरीका लगा दोगे जो अभी देखा था। मगर अगर गलती से भी उसने ये पूछ लिया, गलती से भी बीच में अगर कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन पूछ ली जो ये वाली वैल्यू नहीं दी गई है हमारे पास माना, और कुछ फाइनल वैल्यू दी गई है और हमसे ये पूछ ले कि बताओ उसने कन्वेंस एंड क्लोथ पर कितने रुपए खर्च किए, यहां तो हमें हंड्रेड परसेंट की वैल्यू दे रखी है तो एक ही लाइन में निकाल देंगे इसको भी। मगर अगर वो पूछ ले कि बताओ क्लॉथ एंड कन्वेंस पे कितना खर्च किया है, तो इसके लिए ग्राफ बनाना पड़ेगा कि नहीं बनाना पड़ेगा? तो ऐसे क्वेश्चंस, ये ग्राफ मेथड बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके अप लेवल क्वेश्चंस में। मेंस लेवल पे जब जाओगे तो क्वेश्चंस को बेसिक से नहीं कर सकते, ग्राफ की यूज करना ही पड़ेगा। क्लियर है भाई? सारे लोग बताओ फटाफट से। इजी लगा? दोनों चीजें इजी लगी? अरे ग्राफ भी इजी लगा होगा और वो दूसरा वाला भी इजी लगा होगा, ग्राफ भी इजी लगा होगा और दूसरा वाला भी इजी, ये भी इजी है और ग्राफ भी इजी है, क्योंकि यहां पर फाइनल वैल्यू पूछी गई है इसलिए ये इजी है, बट इससे पहला वाला खेल अलग है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं क्या कहना चाह रहा है। एक परीक्षा में 34% छात्र इतिहास में और 42% अर्थशास्त्र में फेल हुए। खेल समझना यहां पर क्या कह रहा है। एक परीक्षा में 34% छात्र इतिहास में लुढ़क गए भाई, मर गए, और 42% अर्थशास्त्र में, इकोनॉमिक्स में 42% फेल हो गए। दोस्तों एक बात याद रखना, इकोनॉमिक्स बड़ा ही प्यारा सब्जेक्ट है, बेहतरीन सब्जेक्ट है। दो सब्जेक्ट दुनिया में मुझे बड़े प्यारे लगते हैं, पहला इकोनॉमिक्स, दूसरा फिलोसफी। भारतीय दर्शन अपने आप में एक वैल्यू रखता है और मुझे लगता है कि भारतीय दर्शन की जो पराकाष्ठा है ना, उसको जो नीत्शे और अरस्तु और जो इन लोगों की दर्शन है वो उनके सामने थोते नजर आते हैं। फ्राइड का दर्शन भी बड़ा थोता नजर आता है भारतीय दर्शन के सामने। खैर आ जाओ, आप कहोगे सर पता नहीं कहां फिलोसफी की बातें ले आए आप, हमें तो कुछ भी नहीं पता इसके बारे में। वेल, एक परीक्षा में 34% छात्र इतिहास में और 42% अर्थशास्त्र में फेल हो गए, दोनों फेल हो गए। यदि 20% छात्र दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हो जाते हैं तो दोनों विषयों में उत्तीर्ण होने वाले छात्रों का प्रतिशत क्या है? इस क्वेश्चन को बाद में कराऊंगा, पहले इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट बताऊंगा। कॉन्सेप्ट का, अरे भाई बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट है इस वाले क्वेश्चन का, बहुत ध्यान से देखना, बड़ा ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट है इस वाले क्वेश्चन का। मेरी बात ध्यान से समझना, मेरी बात ध्यान से समझ लेना कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। दोस्तों आपके पास, मेरी बात ध्यान से समझना, आपके पास टोटल प्लेयर हैं, मेरी बात ध्यान से सुनना बस, आपके पास टोटल प्लेयर हैं, सपोज मैंने मान लिया आपके पास 18 प्लेयर हैं। कितने प्लेयर हैं दोस्तों? आपके पास 18 प्लेयर हैं। कितने प्लेयर हैं? 18 प्लेयर हैं। बोलो हाँ या ना। अब जो पूछूंगा वो बताना। आपको क्रिकेट की दो टीम बनानी है, आपको बनानी है टीम ए, टीम ए और दूसरी बनानी है टीम बी, टीम बी। अब मुझे बताओ कि पहली टीम में कितने लोग होंगे? क्रिकेट की टीम बन रही है, पहली टीम में कितने लोग होंगे और दूसरी टीम में कितने लोग होंगे? फटाफट से बताओ जल्दी से। पहली टीम में कितने लोग होंगे और दूसरी टीम में कितने लोग होंगे, और टोटल नंबर ऑफ प्लेयर आपके पास दे रखे हैं 18। फटाफट से बताओ सारे लोग कमेंट सेक्शन में, तभी उस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट समझ पाओगे, वरना रटोगे कि वेन डायग्राम क्या होते हैं। इस बवाल से आज झंझट ही खत्म हो जाएगा, आज आप लोगों को असली कॉन्सेप्ट पता चल जाएगा, ठीक है। तो चलो फटाफट से बताओ, 18 प्लेयर हैं आपके पास और क्रिकेट की दो टीम बनानी है, जल्दी से बताइए फटाफट कितने कितने लोग होंगे, जल्दी से बताओ फटाफट से, टीम ए और टीम बी में कितने कितने लोग होंगे, यही तो देखना है मुझे। चलिए जल्दी से, 11 और 7, पहला पहला ऑप्शन बता रहे हैं 11 और 7। किसी ने क्या बताया है? दूसरे ने बताया है 9 और 9, दूसरे ने बताया है 9 और 9। तीसरा कोई बताओ जरा फटाफट से, जल्दी से, कुछ और भी बता सकते हो क्या? पहली टीम और दूसरी टीम में कितने कितने लोग होंगे? 9 9 प्लेयर। अंकिता कुशवाहा ने बताया 11 11, तो 11 11 भी लिख देते हैं, 11 11 भी लिख देते हैं। ये तीन केस बना दिया आपने, इसके अलावा तो कोई चौथा केस नहीं बन रहा ना, यही तीन केस बनेंगे, बनेंगे कि नहीं बनेंगे? बोलो हाँ या ना, जल्दी से बताओ। ये तीन केस बनेंगे, बोलो फटाफट से। अब आपके दिमाग में एक बात आ रही होगी सर चौथा केस भी लिख दो, ये वाला 7 और 11, ये भी तो आ सकता है आपके दिमाग में केस। मगर एक बात ध्यान रखना, ये वाला केस भी गलत, ये वाला केस भी गलत और ये वाला केस भी गलत। केस यही सही है। क्रिकेट की टीम बना रहे हो, कोई कबड्डी और खो खो की टीम नहीं बना रहे हो, प्लेयर ग्यारह ग्यारह ही होंगे। अब आपके दिमाग में एक बात आएगी कि सर प्लेयर ग्यारह ग्यारह और टोटल प्लेयर तो हमारे पास अट्ठारह है, तो मैंने कहा तो क्या दिक्कत आ रही है, कुछ प्लेयर ऐसे रखो ना जिनको कॉमन कर दोगे। बोलो हाँ या ना। कुछ प्लेयर ऐसे रखो जिनको कॉमन कर दोगे। अब खेल समझना वेन डायग्राम का, असली खेल समझना यहां पर दोस्तों, बात समझना। देखो खेल क्या बनेगा यहां से, मैंने ये मान लिया कि पहली टीम में भी 11 प्लेयर हैं और दूसरी टीम में भी 11 प्लेयर हैं, तो पहली टीम के प्लेयर और दूसरी टीम के प्लेयर ऐड कर दिए, पहली टीम के प्लेयर और दूसरी टीम के प्लेयर ऐड कर दिए, और कुछ प्लेयर ऐसे होंगे, कुछ खिलाड़ी ऐसे होंगे जो कॉमन होंगे। सचिन मैंने मान लिया कॉमन है, तो सचिन इस टीम में भी है, सचिन इस टीम में भी है। सचिन कितने, दो या एक? सचिन तो एक है, तो सचिन इस टीम में भी है, सचिन इस टीम में भी है, कॉमन है। तो यहां भी काउंट कर रहे हो, यहां भी काउंट कर रहे हो, तो डबल काउंटिंग हो गई कि नहीं हो गई? तो दोस्तों डबल काउंटिंग रोकनी पड़ेगी। डबल काउंटिंग का मतलब है बोथ, बोथ की इंफॉर्मेशन को हमेशा माइनस करोगे आप। अब आएगा खेल में मजा देखना कि कैसे वेन डायग्राम के क्वेश्चन को देखते ही करोगे आप लोग। तो भैया पहली टीम के 11 प्लेयर, दूसरी टीम के 11 प्लेयर, और कॉमन इंफॉर्मेशन हमने क्या कर दी, माइनस कर दी। कॉमन इंफॉर्मेशन माइनस कर दी। हमने ये मान लिया, हमें नहीं पता कितने लोग हैं कॉमन, हमें नहीं पता कितने लोग कॉमन है, मगर जैसे ही कॉमन की इंफॉर्मेशन माइनस कर दोगे तो आपके पास टोटल आ जाएगा। बहुत ध्यान से चीजों को समझना, आपके पास टोटल आ जाएगा और टोटल कितना है 18, टोटल कितना है 18। तो यहीं से आ जाएगा अपने पास 22 और 18 इधर आएगा माइनस हो जाएगा, और ये वैल्यू कितनी आ गई x, और x की वैल्यू कितनी आ गई 4। तो हम ये कह सकते हैं दोस्तों कि चार प्लेयर ऐसे हैं जो कॉमन हैं। हम ये कह सकते हैं चार प्लेयर ऐसे हैं जो कॉमन हैं। इसका मतलब यह है कि ये पहली टीम का सर्किल है, इस टीम की वैल्यू 11 है, इस टीम की वैल्यू 11 है, बोलो हाँ या ना। इस टीम की वैल्यू 11, और ये दूसरी टीम है टीम बी, इसकी वैल्यू भी 11 होनी चाहिए, इसकी वैल्यू भी 11 होनी चाहिए। बट इन दोनों का जो कॉमन पार्ट है इसमें चार खिलाड़ी ऐसे हैं जो टीम ए में भी हैं और टीम बी में भी हैं। तो यहां पर सात बचेगा और यहां पर भी सात बचेगा। जोड़ के देख लो, जोड़ के देख लो, सात और चार ग्यारह और सात कितना हो जाएगा अठारह। टोटल प्लेयर अठारह आ गए कि नहीं आ गए? ये चार कॉमन है जो पहली टीम में भी काउंट हो रहे थे, दूसरी टीम में भी। तो ऐसे क्वेश्चन में करना क्या होता है, अब समझो खेल, पहली इंफॉर्मेशन और दूसरे केस की इंफॉर्मेशन जोड़ के कॉमन की इंफॉर्मेशन को माइनस करना होता है, कॉमन की इंफॉर्मेशन को माइनस करना होता है और हमें रिजल्ट मिल जाता है। हमें क्या मिल जाता है? रिजल्ट मिल जाता है। फटाफट बताओ यहां तक चीजें समझ में आ गई? यहां तक अगर समझ में आया तो ठोको लाइक बढ़िया तरीके से दोस्तों।
यहां तक अगर चीजें समझ में आई हैं तो लाइक ठोकिए बढ़िया तरीके से, बोलो क्लियर है? अरे भाई क्वेश्चन ही सॉल्व हो जाएगा। अब आप वेन डायग्राम का कॉन्सेप्ट लैंग्वेज में भी समझ गए और वेन डायग्राम से भी समझ गए, क्लियर है? अब डाउट नहीं बचा होगा। कितने प्यार से मैंने और बेहतरीन तरीके से आप लोगों को बताया। मैंने बताया कि केस यही है बस, हमेशा एक, ये केस नहीं होगा, ये केस नहीं होगा, ये केस नहीं होगा। अब देखना है क्वेश्चन कहना क्या चाहता है मेरे भाई, अब देखना है क्वेश्चन की तरफ। अब उड़ाओ इस क्वेश्चन को, अब आएगा आप लोगों को मजा। क्वेश्चन पढ़ने में मजा कब आता है? जब कॉन्सेप्ट का पता हो, और पता चला यार कॉन्सेप्ट का ही पता नहीं है तो फिर क्वेश्चन हो तो जाता है मगर मजा नहीं आता। मजा तब आएगा जब आपके हाथ में तलवार हो और भाई तलवार चलानी भी आती हो, और सामने जो लड़ने वाला है ना वो भी धमाकेदार तरीके का योद्धा होना चाहिए। लड़ने का मजा तभी आएगा, अब शेर की और गधे की लड़ाई में मजा नहीं आएगा भाई। शेर की लड़ाई शेर से होनी चाहिए। चलो, एक परीक्षा में 34% छात्र इतिहास में और 42% अर्थशास्त्र में फेल हो गए। यदि 20% दोनों विषयों में फेल हो गए। अच्छा, ऐसा क्वेश्चन करते समय एक इंफॉर्मेशन का ध्यान रखना बहुत ध्यान से। अगर सारी इंफॉर्मेशन फेल की है, अगर सारी इंफॉर्मेशन फेल की है तो रिजल्ट भी, रिजल्ट भी फेल का ही आएगा। रिजल्ट भी किसका आएगा? फेल का। और सारी इंफॉर्मेशन अगर पास की ले लोगे तो रिजल्ट भी, रिजल्ट भी किसका आ जाएगा दोस्तों? पास का आ जाएगा। ये ध्यान रखना होता है आपको बस, बाकी कुछ नहीं ध्यान रखना। अगर इंफॉर्मेशन फेल की लेके चल रहे हो तो सारी इंफॉर्मेशन फेल की लो और रिजल्ट भी फेल में आएगा फिर। और इंफॉर्मेशन अगर पास की लेके चल रहे हो तो फिर सारी ही इंफॉर्मेशन पास की लो तो रिजल्ट भी पास में आ जाएगा। क्लियर है? अब इस क्वेश्चन में सारी इंफॉर्मेशन फेल की दे रखी है, देखना ध्यान से। हिस्ट्री में कितने फेल हुए दोस्तों? 34% फेल हुए। हिस्ट्री में कितने फेल हुए? 34%। और इकोनॉमिक्स में कितने फेल हुए? इकोनॉमिक्स में फेल हुए 42%, 42%। मगर 20% ऐसे हैं जो दोनों में लुढ़क गए मेरे भाई। तो कॉमन की इंफॉर्मेशन माइनस करोगे कि नहीं करोगे? बोलो हाँ या ना। तो यहां से पता चलेगा 40 और 30 70, और ये कितना हो जाएगा 76। 76 में से 20 गया तो वैल्यू आ जाएगी अपने पास 56%। ये क्या हो जाएंगे अपने पास? ये पूरी इंफॉर्मेशन फेल की है तो 56% कैसे लोग हैं अपने पास फेल हो गए। जब 56% फेल हो गए और टोटल लोग 100% हैं तो पास कितने हो जाएंगे? पास percentage हो जाएगा 100 minus 56, answer should be 44, answer should be 44। B is your correct answer. कितने लोगों का बी आंसर आ रहा था फटाफट से बताओ जल्दी से। बी कितने लोगों का आंसर आ रहा था?
34 कैसे कैसे बता रहे थे? B is your correct answer, B is your correct answer. सारी इंफॉर्मेशन पास फेल की तब क्या होगा? मैंने बताया तो अगर सारी इंफॉर्मेशन फेल की है तो फेल का मिलेगा रिजल्ट। क्या मिला? फेल मिला ना हमें, रिजल्ट क्या मिला? फेल मिला। और अगर सारी इंफॉर्मेशन पास की होती, समझना मेरी बात ध्यान से, सारी इंफॉर्मेशन पास की होती तो रिजल्ट कैसा मिलता? अभी लाऊंगा क्वेश्चन अगली क्लास में, चिंता मत करो, एक बार कॉन्सेप्ट समझो और फिर आगे की तरफ बढ़ेंगे धीरे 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 धीरे। यकीन मानो पूरा का पूरा खेल खत्म होगा, आग लगेगी और धुआं उठेगा, आप लोगों का नाम दिखाई देगा उस धुएं में। आग किसने लगाई पता चलेगा, आपने लगाई, मेरा नाम नहीं आएगा। मैं तो रास्ता दिखा सकता हूं आपको, ध्यान रखना, चलना आपको है, आपके सिलेक्शन में मेरा कोई रोल नहीं है। मेरा रोल बस इतना है, आपने मुझसे पूछा कि सर हमें ऑफिस तक जाना है, मैंने कहा ये रहा रास्ता, चल के आप गए हो भाई, चल के आप गए हो, मेहनत आपकी है, पैर आपके चले, दिमाग आपका चला। याद रखना, मेहनत कर ली, सिलेक्शन हो गया जिस दिन भी, जिंदगी बदल जाएगी, लोगों के सोचने का नजरिया बदल जाएगा आप लोगों का, आप लोगों के लिए भी। अब ये ध्यान रखना, अब इसी क्वेश्चन को अगर मैं फेल की इंफॉर्मेशन है पास की इंफॉर्मेशन पे करूं, माना माना पास की इंफॉर्मेशन पे करूं तो कैसे होगा ये वाला क्वेश्चन, ये देखना। माना मुझसे पास पूछा गया है, माना मुझसे क्या पूछा गया है, पास पूछा गया है, तो अगर मैं इसी क्वेश्चन को पास की इंफॉर्मेशन पे करूं तो कैसे कर सकता हूं? बहुत ध्यान से चीजों को देखना, करने का तरीका क्या, करना नहीं है, जो दिया गया करना वही है, मगर आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसको देखना है बस। आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसको देखना है बस। यहां पर चलो देखते हैं कि खेल क्या होगा, ठीक है। चलो भाई <clears throat> ये रहा बेहतरीन क्वेश्चन अगला आप लोगों के सामने। In a group of students 70% students can speak English and 65 can speak Hindi. If 27% of the students can speak none of the two language, पहले 70% स्टूडेंट इंग्लिश बोल सकते हैं, फिर 65% स्टूडेंट हिंदी बोल सकते हैं, बट 27% स्टूडेंट ऐसे हैं मेरे भाई जो दोनों में से कुछ भी नहीं बोल सकते, कुछ भी नहीं बोल सकते। तो यहां पर आपको दो चीजें दिखाई दे रही होंगी, दो इंफॉर्मेशन। देखो ये वाली इंफॉर्मेशन कैसी है दोस्तों, पॉजिटिव इंफॉर्मेशन है, बहुत ध्यान से देखना, ये कैसी इंफॉर्मेशन है, पॉजिटिव इंफॉर्मेशन है। इस तरीके से कोई भी नहीं पढ़ाएगा, मेरी बात समझ लेना। वेन डायग्राम बनाना बहुत आसान है, समझना बहुत मुश्किल है किसी भी चीज को। समझ में आ रही है कहानी? एक बार हमने मछली से पूछा कि मछली बताओ जरा समुद्र क्या है, तो मछली हमारा हाथ पकड़ के लेके गई समुद्र के किनारे और कहने लगी ये देखो ये रहा समुद्र। अरे हमने कहा दिखाओ मत, बताओ समुद्र क्या है। बड़ा मुश्किल हो गया मछली के लिए भाई ये बता पाना कि समुद्र क्या है, और चली गई बेचारी पानी में फिर से। तब से आज तक हमारे सामने नहीं आई है, आंख से आंख नहीं मिलाई उस मछली ने हमसे। तो दोस्तों समझना आसान है, समझाना बड़ा मुश्किल है। तो ये चीजें अगर मैं समझा रहा हूं तो बहुत तरीके से समझा रहा हूं, समझ लो इनको ध्यान से, अगर समझ जाओगे तो खेल हो जाएगा बढ़िया। अच्छा ये वाली इंफॉर्मेशन कैसी है, ये वाली इंफॉर्मेशन कैसी है दोस्तों?
नन ऑफ आ रहा है तो दैट मींस ये नेगेटिव इंफॉर्मेशन है। ये कैसी इंफॉर्मेशन है? नेगेटिव इंफॉर्मेशन। और मैंने आप लोगों को बताया कि इंफॉर्मेशन या तो पॉजिटिव होनी चाहिए या नेगेटिव होनी चाहिए, यही तो बताया था। लाइक ठोको फटाफट से सारे लोग, यही बताया था कि सारी इंफॉर्मेशन या तो नेगेटिव या तो पॉजिटिव। तो चलिए देख लेते हैं। अब कोई सी भी, अब पहले तो ये देखो पूछा क्या गया है, पूछा क्या गया है। Then what percent the group can speak both the language, ये पूछा गया है कितने ऐसे लोग हैं जो दोनों लैंग्वेज बोल सकते हैं। चलिए भाई फटाफट से बताओ। 38 यहां पर आंसर बता रहे हैं 38। और बताओ जरा, और बताओ जरा फटाफट से, देखते हैं कि कौन कौन बता सकता है। और बताइए जरा, <clears throat> और बताओ, बोलो बोलो। हम्म, कितना आ रहा है बताइए फटाफट जल्दी से। कितना कितना? चलो भाई 62 23। दिव्या मैम की क्लास भी आप लोगों की स्टार्ट हो चुकी है, ध्यान रखना। दिव्या मैम की क्लास भी स्टार्ट हो चुकी है, बेहतरीन तरीके की क्लास आप लोगों के लिए, समझ लेना कि धमाकेदार क्लास आप लोगों के लिए है अगली क्लास। तो सारे जितने भी लोग हैं ना, अपने जितने भी लोग हैं, सारे के सारे लोग उस क्लास में भी जुड़ेंगे धमाकेदार तरीके से। चलो यहां पर देख लेते हैं, यहां पर कहना क्या चाह रहा है। सत्तर परसेंट कैसे हैं जो अंग्रेजी बोल सकते हैं, सत्तर परसेंट ऐसे हैं जो इंग्लिश बोल सकते हैं। हमें पहले पॉजिटिव लैंग्वेज, पॉजिटिव ही चीजें लेनी है। सत्तर परसेंट ऐसे हैं जो इंग्लिश बोल सकते हैं। बोलो फटाफट से। आगे कह रहा है दोस्तों, आगे क्या कह रहा है, बहुत ध्यान से चीजों को देख लेना। पैंसठ परसेंट हिंदी बोल सकते हैं, पैंसठ परसेंट लोग ऐसे हैं जो हिंदी बोल सकते हैं, जो हिंदी बोल सकते हैं। बोलो क्लियर है कि नहीं क्लियर है? पैंसठ परसेंट लोग ऐसे हैं जो हिंदी बोल सकते हैं। अच्छा यहां पर कह रहा है सत्ताईस परसेंट छात्र दोनों भाषाओं में से कोई सी भी भाषा नहीं बोल सकते।
अब ध्यान से चीजों को समझना, 27% लोग दोनों में से कोई सी भी भाषा नहीं बोल सकते, दोनों में से कोई सी भी भाषा नहीं बोल सकते। तो इसका मतलब अगर टोटल लोग 100 हैं तो उसमें से 27% ऐसे हैं जो कोई सी भी नहीं बोल सकते, ना तो हिंदी बोल सकते ना अंग्रेजी बोल सकते। तो बचे कितने लोग, 100 में से 20 गया 80 और 80 में से 7 गया 73। तो मैं ये कह सकता हूं कि 73% लोग ऐसे हैं जो या तो हिंदी बोल सकते हैं, बहुत ध्यान से समझ लेना, आइदर हिंदी, आइदर हिंदी और इंग्लिश और बोथ। ये जो कंडीशन मिलती है ना, ये मिलती है आइदर हिंदी और इंग्लिश और बोथ। मतलब ये 73% लोग ऐसे हैं, ये या तो हिंदी बोल सकते हैं या इंग्लिश बोल सकते हैं या दोनों बोल सकते हैं। कुल मिला के ये 73% ऐसे लोग हैं जो कुछ ना कुछ बोल सकते हैं। बोलो हाँ या ना। ये 73% लोग ऐसे हैं जो कुछ ना कुछ बोल सकते हैं। तो बोलने वाले टोटल लोग कितने आ गए, 73। बोलो जल्दी से, बोलने वाले टोटल लोग कितने आ गए, 73। आ गए कि नहीं आ गए? क्योंकि 27 लोग तो ऐसे हैं जो कुछ बोल ही नहीं सकते। बोलने वाले टोटल लोग कितने आ गए, 73। कह रहा है कि तो समूह का कितना प्रतिशत दोनों भाषाएं बोल सकता है। कॉमन की इंफॉर्मेशन पूछी गई है, हमें नहीं पता कॉमन की इंफॉर्मेशन। हमने तो एक बात पढ़ी है कि कॉमन की इंफॉर्मेशन माइनस हो जाती है, तो माइनस कर लिया एक्स, और ये किसके बराबर आता है दोस्तों, टोटल के बराबर आता है। और टोटल की वैल्यू कितनी आ रही है, 73। बोलने वाले कुल लोग कितने, 73 हैं। बोलने वाले कुल लोग कितने हैं, 73। अब यहीं से उड़ा दो भैया क्वेश्चन को, यहीं से उड़ा दो क्वेश्चन को। 73 इधर आ जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, 70 plus 65 minus 73 equals to x. और x की वैल्यू कितनी आ गई, देखो 70 में से 73 का माइनस थ्री बचेगा अपने पास, एंड ये वैल्यू आ जाएगी 62%। बोलो हाँ या ना, फटाफट से बताइए सारे के सारे लोग। बासठ परसेंट लोग ऐसे हैं जो कुछ ना कुछ पूछ सक, बोल सक, सॉरी दोनों लैंग्वेज बोल सकते हैं, क्योंकि कॉमन की इंफॉर्मेशन आई है। क्वेश्चन में मजा आया कि नहीं आया, सारे लोग बताएं पहले फटाफट से। 62 कितने लोगों का आंसर आ रहा है। तरीका और भी है, अभी मैं बेसिक इसलिए लेके चल रहा हूं कि जो उद्देश्य है मेरा समझाने का वो क्लियर हो जाए आप लोगों को। बस बोलो क्लियर है भाई, फटाफट से बताओ जल्दी से, क्लियर है यहां तक चीजें? अगर यहां तक चीजें क्लियर है तो बहुत बेहतरीन बात है भाई, सारे लोगों को मजा आया होगा। कल इसी चैप्टर से स्टार्ट करेंगे, कल इसी चैप्टर से स्टार्ट करेंगे। और ये आप लोगों के लिए होमवर्क दिया जा रहा है, ये आप लोगों के लिए होमवर्क है और इस टास्क का आंसर आप लोगों को बताना है, इस टास्क का आंसर आप लोगों को बताना है बेहतरीन तरीके से। दोस्तों कमेंट सेक्शन में मैं इंतजार करूंगा कि कौन-कौन लोग इस क्वेश्चन का आंसर बता पा रहे हैं।
आगे अभी इलेक्शन के भी बेहतरीन क्वेश्चंस कराऊंगा और इस आधार पर भी बेहतरीन क्वेश्चंस अभी बचे हुए हैं जो मैं कल की क्लास में आप लोगों को कराऊंगा दोस्तों। ये टास्क नंबर टू है दोस्तों, ये टास्क नंबर टू है, इसका भी स्क्रीनशॉट लीजिए और इसका भी आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ये बेहतरीन कॉन्सेप्ट है, कल इस वाले क्वेश्चन पर हम लोग परिचर्चा करेंगे। सीजीएल के मेंस लेवल तक में भी ऐसे क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे गए, सीजीएल के मेंस लेवल में भी ऐसे क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे गए। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ध्यान रखना, अगर आप लोग एसएससी महापैक लेते हैं, एसएससी महापैक लेते हैं दोस्तों, तो इस महापैक में आप लोगों को सारी चीजें मिल जाएंगी। SSC CGL, CHSL, MTS, GD, CPO, selection post और स्टेनोग्राफर सभी एग्जाम्स के लिए इस कोर्स में सारी चीजें हैं, जिसमें live classes, video courses, test series और ई बुक्स भी मिलेंगी। याद रखना, अड्डा स्टोर से आप इसको ले सकते हो या ऐप से भी आप इसको खरीद सकते हो। खरीदते समय मैक्सिमम डिस्काउंट लेने के लिए अड्डा का कोड आप लोगों का ये है मेरा Y five double three, Y पांच सौ तैंतीस, इस कोड को यूज करोगे और यहां से आप लोगों को मैक्सिमम ऑफ मिल जाएगा, मैक्सिमम ऑफ मिल जाएगा इस कोड से। अड्डा के सभी कोर्सेज के लिए आप इस कोड का यूज कर सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आगे इंफॉर्मेशन ये है, आईसीएआर का बैच, मेरा ही बैच स्टार्ट हो रहा है बीस तारीख, बीस तारीख यानी कि कल, कल से आईसीएआर आईएआरआई की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। ठीक है, कितने बजे बैच है ये? ये क्लास आप लोगों की ग्यारह बजे है, ये क्लास आपकी ग्यारह बजे से है। तो ऐसे जितने भी लोग हैं जो इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इसमें सारी क्लासेस मिलेंगी आप लोगों को। ये टीम बैच है अपने आप में, तो इसमें भी आप लोग यहाँ पर एनरोल कर सकते हैं। इस कोड को यूज करके यहाँ पर आप लोग ऑफ ले सकते हैं दोस्तों और सिलेक्शन ले सकते हैं टीम के साथ। अगली क्लास दिव्या मैम की है, उसमें भी आप जुड़ सकते हैं। ऐसे जितने भी लोग हैं जो एसएससी सिलेक्शन पोस्ट के लिए तैयारी करना चाहते हैं, ये बात ध्यान रखना, एसएससी सिलेक्शन पोस्ट का सिलेबस थोड़ा सा अलग रहता है एसएससी सीजीएल के तुलना में। तो ऐसे जितने लोग भी हैं जो इस एग्जाम के लिए फोकस करना चाह रहे हैं, तो भाई ये बैच इकतीस मई से स्टार्ट हो जाएगा। इसमें भी आप इसी कोड से आप लोग एनरोल कर सकते हैं, वाई पांच सौ तैंतीस, याद रखना वाई पांच सौ तैंतीस से एनरोल करके आप लोग यहां पर फ्री के नंबर ले सकते हैं दोस्तों। ठीक है, बेहतरीन तरीके से और मैक्सिमम डिस्काउंट आप लोगों को मिल जाएगा। एसएससी प्राइम टेस्ट पैक भी आप लोगों को मिल रहा है, जिसमें सीजीएल, सीएचएसएल, जीडी और एमटीएस। सीएचएसएल का एग्जाम तो ऑलमोस्ट हो चुका है, बट अपकमिंग एग्जाम्स के लिए ये टेस्ट सीरीज आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। टेस्ट सीरीज लेते समय कूपन कोड में जो गलती होती है स्टूडेंट से, वो होती है वो एस लगाना भूल जाते हैं। एस लगाना मत भूलिएगा। तो कोड क्या रहेगा, वाई पांच सौ तैंतीस एस, वाई फाइव डबल थ्री एस, और इस कूपन कोड से यहां पर मैक्सिमम ऑफ आप लोगों के लिए मिल जाएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो फटाफट से सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाइए, अड्डा ऐप डाउनलोड करिए और यहां से अड्डा 247 ऐप डाउनलोड करने के बाद आप अपने कोर्सेज को परचेस कर सकते हैं। परचेस करते समय कूपन कोड वाई पांच सौ तैंतीस एस दिमाग में बैठा लीजिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्लास दिव्या मैम की है तो फटाफट से उनकी क्लास में जुड़िए। ये क्लास अगर अच्छी लगी आपको तो मेरे दोस्तों इसको लाइक शेयर जरूर करिएगा। आपके कमेंट्स का मुझे इंतजार रहता है। मुलाकात होगी शाम की छह बजे वाली क्लास में और सुबह छह बजे ब्लैक मैजिक में जरूर मेरे साथ जुड़िए, मजा आएगा। बेहतरीन कॉन्सेप्ट बेहतरीन तरीके से वहां पर हम कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए कल मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care and love you guys.